आएए देखते हैं इन्वेस्टर को किस में ज्यादा कमाने को मिला ये शेर में या निफ्टी-फिफ्टी इंडेक्स में 1-1-2014 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था 6 साल बाद शेर प्राइस थी और इंडेक्स था अगर हमें निफ्टी के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे स्टोक में चार बाते होनी चाहिए 1- लंबी यूदी में शेर प्राइस बढ़ती रहनी चाहिए 2- जब मार्केट में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा स्टोक ज्यादा नहीं गिरना चाहिए निफ्टी के मुकाबले 3- जैसे ही मार्केट रिकवर होती है हमारा स्टोक तेजी से रिकवर भी करना चाहिए निफ्टी के मुकाबले चयार, हमारा शेर अपने सेक्टर का टॉप शेर होना चाहिए, इस वीडियो में हम देखेंगे के हमारा शेर निफ्टी से बेटर है या नहीं, यानि कि पहले तीन पॉइंट्स इस वीडियो में देखे जाएंगे, अगर आपको सेक्टर का टॉप शेर चुनना है तो उस की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है 1-1-2014 को 1 लाग रुपए इस शेर में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1-1-1-2-20 को इस शेर में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपए हो गए मार्च में इस इन्वेस्टमेंट की वेल्ली हो गई और करन्ट शेर इन्वेस्टमेंट की वेल्ली है 1-1-2014 के दिन 1 लाग रुपए इन्वेस्टी 50 शेर में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1-1-2020 के दिन इन्वेस्टी 50 में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपए हो गए मार्ज 2020 में इस investment की value हो गई और current Nifty 50 investment की value है share में appreciation ज़्यादा हुआ है इसलिए first point share ने जीत लिया है second point Nifty ने जीता third point share ने जीता overall Nifty जीता चार्ट में देखते हैं एक मिनिट के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये share और Nifty का index जैसे पिछले साथ सालों में चले है वैसे ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी value कहां पहुँचेगी यही एक लाख रुपे की अगर हमने 8% interest से fix deposit की होती तो आज उसकी value हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने percentage का return दिया ये share ने कितने percentage का return दिया ये comparison है 1st January 2020 से आज तक की यहाँ पर Nifty मजबूत रहा ये comparison है 1st October 2020 से आज तक की यहाँ पर share मजबूत रहा ये comparison है 1st December 2020 से आज तक की यहाँ पर share मजबूत रहा Thank you